आज तक सावन में तो आप यूँ ही पूजा करते चले गए लेकिन अगर वाके में ही शिवजी को प्रसंद करना है तो क्यों न कुछ खास करें जो सिर्फ आप कर सके आपकी राशी के हिसाब से आपको बताऊंगी पर इससे पहले सावन के महीने की कुछ खास जानकारी आपको देती हूं हिंदू क्यालिंदर के हिसाब से श्रावन या सावन का महीना चातुर मास यानि की बहुत अस्पिशिस महीना माना जाता है इस महीने में आने वाला जो श्रावन सितारे होते हैं इसके कारण इसको श्रावन मन कहा जाता है श्रावन का मास कहा जा हर मंदिर में देखेगा पूरे महीने शिव भक्त अराधना में जुटे रहते हैं इस महीने में गनेश चतुर्थी एकादशी प्रदोश शिवरात्रीमास व्रत की पूर्निमा ये सारी चीज़े आती हैं और साथ में आती है हरियाली अमवस्या नाग पंचमी रक्षा बंदन तो इस महीने में शिव पारवती जी का पूजन होता है और अगर आप करते हैं तो आपको बहुत फाइदा होता है इसलिए सावन के महीने का बहुत ज़्यादा इंपॉटन्स है इस महीने में जो कुवारी लड़किया होती है वो अच्छा हजबन पाने के लिए सावन के सोम वरका वरत रखकर शिवजी की पूजा करती हैं तो यह इसकी इंपोर्टन्स है लेकिन और क्या-क्या खास है यह भी आपको बताती हैं सावन के महीने के पीछे कुछ कथाएं भी हैं जो बहुत प्रचलित हैं जैसे देवी सती ने जब पारवती के रूप में दुबारा जन्म लिया तो इसी महीने में शिवजी को प्रसान करने के लिए उन्होंने कुछ नहीं खाया कुछ नहीं पिया और कठोर तब किया आज के समय में भी कल्योग में भी फीमेल्स ऐसा करती हैं लेकिन तब जब हस्बन से कुछ चाहिए हो पर उन्होंने हस्बन को पाने के लिए ऐस माना जाता है कि आते हैं और अपने ससुराल गए थे वहां उनका जल अभी शेक किया गया था अब समुद्र मन्थन के बाद जब भगवान शिव ने विश पिया था तो उसका प्रभाफ कम करने के लिए देवी देवताओं ने उन्हें जल अर्पित किया था इसी कारण इस मही और ना निगली जा रही है नोगली जा रही है तो ऐसे में शिव जी पर जल चडाने से आपकी प्रब्लम से आपको निजात मिलती है बगवान ना करें लेकिन अगर आपको आपके किसी जानकार को किसी फैमिली मेंबर को अस्थमा की प्रॉब्लम है तो प्लीज उनके साथ ये टिप्स शेर करें जो मैं आज आपको बताने वाली हूँ किसी का भला करेंगे तो कुदरत सौ गुना जादा आपका भला करेंगी पर इससे पहले confidence कैसे बढ़ाएं ये बहुत जरूरी बात है ये जान लेते हैं वैसे तो इनसान अपना confidence खुद बढ़ाता है लेकिन अस्ट लॉजिकली हम हर चीज का shortcut ढून सकते हैं तो चलिए confidence बढ़ाने का shortcut बताती हूँ confidence बढ़ाने के लिए शिवलिंग पर कच्चा दूद चड़ाएं याद रहे कि शिवजी चंद्रमा को कंट्रोल करते हैं और चंद्रमा यानि कि आपका मन तो कच्चा दूद चड़ाने से आपका मन स्ट्रॉंग होता है मंडे को वाइट कलर की काउ को गुर चावल वगर खिलाएं इससे भी आपका मून स्ट्रॉंग होगा जब मन स्ट्रॉंग होगा तो सारी चीज़ पर आपको विज़े मिलेगी संडे के दिन तामबे के बर्दन का दान करें सूरे मजबूत होगा आप अपनी आत्मिक बल से खुद को जीत पाएंगे एक काम और कर सकते हैं राइट हैंड की रिंग फिंगर में पांच रती का अच्छा सा आप माने कियाने की रूबी पहने या तामबे की जॉइंटलेस अंगूठी पहने ये अंगूठी आपको संडे की दिन सुबह ब्रह्म मौरत में ही पहने चाहिए देखिये confidence कैसे पढ़ता है इसके अलावा किसी important काम पर जाते हैं किसी important travel journey पर जाते हैं कहीं जाते हैं तो थोड़ा good खाकर पानी पी कर जाएं ये जो sun और moon हम मिला रहे हैं आपको जिन्दगी में हारने नहीं देंगे एक काम और कर सकते हैं कि संडे की दिन नमक का सेवन ना करें हो सकें तो पूरा दिन आप fast रखें क्योंकि संडे यानि कि आपके आत्मिक बल में अगर शनी नमक मिला देते हैं तो अच्छा नहीं माना जाता अपने साथ हमेशा एक चांदी का सिक्का रखे लेकिन हाँ सिक्का स्क्वेर शेप का होना चाहिए इससे भी confidence बढ़ता है और हर मंडे को बबूल के पेड़ की जड़ों में दूर चड़ाएं और देखी आपका confidence कैसे बढ़ता है अगर बबूल नहीं मिलता है तो पीपल पर ही जल जड़ा दे confidence तब भी बढ़ेगा